नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गणेश और आप देख रहे हो the mobile repairing YouTube channel. तो दोस्तों, आज की इस video ke andar मैं आपको टच Seprator machin को कैसे यूज़ करते हैं और उसकी मदद से फोल्डर का टच और डिस्प्ले को कैसे सेपरेट करते हैं इसके बारे में आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, अभी मेरे पास जो मशीन है वो लोहिया कंपनी की है, लोहिया ट्रिपल नाइन इसका मॉडल नंबर है। तो दोस्तों, इसके बाद हमको इस मशीन में दो स्विच मिलते हैं और एक स्विच होता है वो वैक्यूम के लिए होता है और दूसरा स्विच होता है हीटिंग के लिए। तो दोस्तों, ये जो आप प्लेट देख रहे हो, मेटल की जो प्लेट है वो प्लेट गर्म होती है और उसके बाद जो वैक्यूम है उसकी मदद से हमारे फोल्डर को अंदर खींच कर उसके बाद जो फोल्डर है वो उसका काम होता है, मतलब फोल्डर को सेपरेट किया जाता है। तो दोस्तों, इसका मैं एग्जांपल एक जे टू का कॉम्बो रखकर आपको करके दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों, मैं प्रैक्टिकल आपको करके दिखाने वाला हूँ इस पर अभी। तो दोस्तों, video को पूरा देख लीजिए। तो दोस्तों, ये जो सिलिकॉन की मैट है वो रखने के बाद मैं आपको एक बार इस पर कॉम्बो रख के दिखा देता हूँ। तो दोस्तों, जब हम वैक्यूम को चालू रखते हैं तो हमारा जो कॉम्बो है वो बिल्कुल भी इधर उधर बिल्कुल नहीं हिलता और उसके बाद जब हम वैक्यूम को बंद कर देते हैं तो हमारा जो कॉम्बो है वो एक जगह नहीं रहता, मतलब आराम से इधर उधर हो सकता है। तो दोस्तों, हम जब कॉम्बो को सेपरेट करेंगे, डिस्प्ले और टच को सेपरेट करेंगे, तब हम वैक्यूम को ऑन रखेंगे और हमारी जो हीट है वो कंटिन्यू चालू रहेगी। तो दोस्तों, मैंने जो टेम्परेचर है वो 80 कर दिया है, मतलब अस्सी तक टेम्परेचर को सेट कर दिया है। उसके जो बाद है वो टेम्परेचर चालू रहेगा। तो दोस्तों, आपको जितना सेट करना है उतना उतना आप सेट कर सकते हो और उसके बाद इस मशीन का यूज़ कर सकते हो। तो दोस्तों, मैं अभी फ़िलहाल इस पर आपका जे टू का जो कॉम्बो है मेरे पास, उस कॉम्बो को आपको सेपरेट करके दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों, इस कॉम्बो को मैं मशीन पर रख देता हूँ और जैसे ही हमारी जो मशीन है वो सेवेंटी या एटी तक जाती है तब उसके बाद मैं आपको कॉम्बो को सेपरेट करके दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों, कॉम्बो को सेपरेट करने के लिए हमारे पास एक वायर होनी चाहिए सेपरेटर की। तो दोस्तों, ये जो वायर है मेरे पास अभी जो वायर है zero point zero four M M की वायर है और इसकी मदद से मैं आपको को इस टच को मतलब इस फोल्डर को सेपरेट करके दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों, आपको क्या करना है कि डिस्प्ले और टच की एकदम सेंटर से वायर को लगाना है ताकि हमारी जो डिस्प्ले की जो पोलराइज़र शीट होती है, पेपर होता है, वो बिल्कुल भी नहीं निकलना चाहिए। इसकी आपको खबरदारी लेनी है। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं क्या कर लेता हूँ कि इस फोल्डर को मशीन के ऊपर रख देता हूँ और उसके बाद हमारा जो सेपरेटर का काम है वो चालू हो जाएगा।
दोस्तों अगर आप नए हो इस काम में तो आप सबसे पहले क्या कर क्या करें कि अगर आपके पास पुराने टूटे हुए कॉम्बो है, ख़राब कॉम्बो है, तो उस पर आप प्रैक्टिस कर सकते हो और उसके बाद आप नए कॉम्बो पर एक बार ट्राई कर सकते हो। तो दोस्तों सबसे पहले आपको पुराने कॉम्बो पर प्रैक्टिस करनी है और उसके बाद आपको मतलब जो हम टच बदलने के काम करते हैं उस पर आपको ट्राई करना है। दोस्तों मैंने शुरुआत की है। दोस्तों आप देख सकते हो कि मैंने बहुत ही आराम से इस वायर को इधर उधर कर रहा हूँ। दोस्तों आपको इसको खींचना नहीं है, उसकी मतलब जैसा अंदर जाएगा उस तरफ आपको वायर को खींच लेना है। आप देख सकते हो कि जो काम है वो बहुत अच्छी तरह से हो रहा है हमारा। तो दोस्तों लग लगभग नाइन्टी परसेंट हमारा काम हो गया है। तो दोस्तों इस पर टच को सेपरेट करते समय आपको बहुत खबरदारी लेनी है, क्योंकि टच और डिस्प्ले के एकदम सेंटर में आपको ये तार को फंसाना है और उसके बाद बहुत स्लो तरीके से इस तार को खींचना है। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि हमारा जो डिस्प्ले है वो बहुत ही अच्छी तरह से निकल आया है। तो दोस्तों इस प्रकार ही आपको काम करना है। अगर आप नए हो तो सबसे पहले आपको टूटे फूटे कॉम्बो पर प्रैक्टिस करनी है और प्रैक्टिस करने के बाद आप जब आपको लगेगा कि ओके काम हो रहा है तब इस कंडीशन कॉम्बो को आप निकाल सकते हो। तो दोस्तों इसका जो ग्लू है वो सबसे पहले आप जब तक डिस्प्ले गर्म होता है तब तक आप बहुत ही आसानी से निकाल सकते हैं और जब वो नहीं निकलेगा तब आप इसको ग्लू रिमूवर क्लीनर की मदद से निकाल सकते हो, या अगर आपके पास दूसरा कोई क्लीनर है तो उसकी मदद से आप इस ग्लू को निकाल सकते हो। तो दोस्तों ग्लू को निकालते समय आपको बिल्कुल भी उस डिस्प्ले को दबाना नहीं है, नहीं तो अगर क्रैक जाएगा तो हमारा जो डिस्प्ले है वो ख़राब हो जाएगा और हमारा जो काम है वो फेल हो जाएगा। तो दोस्तों एकदम हल्के हाथ से आपको जितना निकलता है उतना ही ग्लू को निकालना है। अगर ग्लू नहीं निकलता है तो आप उस पर क्लीनर डाल के भी एकदम आसानी से निकाल सकते हो। तो दोस्तों अभी मैं आपको क्लीनर डाल के भी इस तो ग्लू को मैं निकाल के दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों अभी जो मैंने क्लीनर यूज़ किया है इस पर, और इसके बाद आपको बहुत आसानी से उसके ऊपर का जो ग्लू है वो निकल जाएगा। तो दोस्तों मैंने वीडियो को थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड किया है ताकि हमारा जो वीडियो है ज़्यादा लंबा ना हो जाए, इसलिए। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि हाथ से भी यह बहुत अच्छी तरह से निकल रहा है। इस प्रकार आप भी अपने फोल्डर का जो टच है वो भी सेपरेट करके नया टच लगा सकते हो।
तो दोस्तों आप देख सकते हो कि बहुत ही आसान तरीके से मैंने इस ग्लू का जो मतलब डिस्प्ले के ऊपर जो ग्लू था उसको ग्लू को रिमूव कर दिया है। और आप अपनी तरह से जो अपनी आपके पास जो क्लीनर होगा अच्छा क्वालिटी का, उस क्लीनर को यूज़ करके इस डिस्प्ले को क्लीन कर सकते हो और उसके ऊपर एक नया सा टच लगाकर आप उसका जो एक कॉम्बो तैयार कर सकते हो। तो दोस्तों आज का जो वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं एक ऐसी ही नई वीडियो के साथ और इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।